नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। भगवान भोलेनाथ का बार सोमवार शिवलिंग पर चढ़ाएँ यह एक चीज, हर मनोकामना होगी पूरी। दोस्तों, सृष्टि के कण-कण में महादेव का वास है और वो अपने भक्तों का हर रूप में कल्याण करते हैं। भगवान शिव ऐसे देवता हैं जो मात्र लोटे भर जल से प्रसन्न हो जाते हैं। भगवान भोलेनाथ जिस पर मेहरबान हो जाते हैं उसकी सभी मनोकामनाएँ पूर्ण कर देते हैं। भगवान शिव की पूजन के लिए सोमवार का दिन अत्यंत शुभ होता है। इस दिन सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ की पूजा करने से विशेष फलों की प्राप्ति होती है। शास्त्रों में भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए कई उपाय बताए गए हैं, जिन्हें करने से व्यक्ति के सभी मनोकामनाएँ अतिशीघ्र पूर्ण हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों, भगवान शिव को प्रसन्न करने का सबसे आसान उपाय है भगवान शिव के शिवलिंग की पूजन करना। भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग का पूजन करने से भगवान भोलेनाथ अतिशीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों के सभी कष्टों को दूर करते हैं। वैसे तो भोलेनाथ के शिवलिंग का पूजन करने से विशेष लाभ होता है और खासकर आपको रोजाना पूजन करना चाहिए, लेकिन सोमवार का दिन भगवान शिव को समर्पित होता है और सोमवार के दिन अगर आप भगवान शिवलिंग की पूजा की जाए तो विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। शिवलिंग का पूजन अगर सोमवार के दिन करें तो कई गुना अधिक फलों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, शिव पुराण में कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताया गया है जिन्हें अगर भोलेनाथ के शिवलिंग पर अर्पित किए जाएं तो इससे भोलेनाथ अतिशीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं और अपने भक्तों को मनचाहा वरदान प्रदान करते हैं। भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर अलग-अलग वस्तु चढ़ाने से अलग-अलग मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती है। तो आइए जानते हैं कि किस मनोकामना के लिए भोलेनाथ के शिवलिंग पर क्या वस्तु अर्पित करें। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करें। दोस्तों, अगर आपके बनते हुए कार्य बिगड़ जाते हैं, यानी कि आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा या आपको समाज में मान सम्मान प्राप्ति नहीं हो रहा, वो दर्जा नहीं मिल पा रहा जिसके आप हकदार हैं, तो दोस्तों आप सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग का चंदन से अभिषेक करें। चंदन से अभिषेक करने के लिए एक लोटा शुद्ध जल लें। जल में थोड़ा सा दूध मिलाएँ और फिर इस जल में आप थोड़ा सा चंदन मिला लें और चंदन मिले हुए जल से आप भगवान शिव के शिवलिंग का अभिषेक करें। ऐसा करने से सौभाग्य में वृद्धि होती है, दुर्भाग्य भोलेनाथ की कृपा से सौभाग्य में बदल जाता है। भगवान शिव की इस तरह पूजन करने से भगवान भोलेनाथ की कृपा से समाज में मान सम्मान ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। दोस्तों, अगर आपको कोई रोग है, इलाज कराने के बाद भी उसमें फ़ायदा नहीं हो रहा या कोई ना कोई बीमारी आपको लगातार बनी रहती है, तो आप सोमवार के दिन भोलेनाथ के शिवलिंग का कच्चा दूध से बड़ा यानी अभिषेक करें। दोस्तों, आज सोमवार का दिन है। अभिषेक करते समय भगवान भोलेनाथ के महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें। महामृत्युंजय मंत्र के जाप करने से व्यक्ति बीमारियों से छुटकारा मिलता है। भोलेनाथ का अभिषेक करने के बाद ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप ज़रूर करें। इस तरह से भगवान भोलेनाथ का जाप करने से भगवान भोलेनाथ की कृपा से आरोग्य की प्राप्ति होती है, रोगों से छुटकारा मिलता है, साथ ही अकाल मृत्यु का भी भय दूर हो जाता है। और साथ ही साथ फिर आप भगवान भोलेनाथ का ओम नमः शिवाय मंत्र का भी जाप ज़रूर करें बैठकर। भोलेनाथ रक्षा करते हैं। दोस्तों, अगर आपकी कुंडली में ग्रह दोष है तो आप भी भोलेनाथ को इस तरह से पूजन अवश्य करें। ऐसा करने से कुंडली में मौजूद दोष भी दूर हो जाते हैं और भोलेनाथ की कृपा से धन, वैभव और ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। सोमवार के दिन अगर शिवलिंग की पूजा की जाए और उन्हें एक लोटा जल और बेलपत्र अर्पित की जाए तो हर मनोकामना शीघ्र से शीघ्र पूरी होती है। भगवान भोलेनाथ का सबसे प्रिय दिन सोमवार दिन होता है और शिवलिंग पर आप कुछ चढ़ाएँ या ना चढ़ाएँ, एक लोटा जल चढ़ाने के बाद बेलपत्र ज़रूर चढ़ाएँ। या हो सके तो आप क्या करें कि एक लोटा जल ले लें, थोड़ा सा उसमें दूध और चावल और मिश्री डाल के शिवलिंग पर चढ़ा दें तो हर मनोकामना तुरंत होगी पूरी। भगवान भोलेनाथ की कृपा से कोई भी मनोकामना आपकी अधूरी नहीं रहेगी। भगवान भोलेनाथ को आप लौंग इलायची भी चढ़ा सकते हैं, या फिर आप चाहें तो शुद्ध दूध ले लें और दूध से भी आप अभिषेक ज़रूर करें, लेकिन बाद में आप शुद्ध जल ज़रूर डालें और बेलपत्र चढ़ाएँ तो विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। भगवान भोलेनाथ को सफ़ेद पुष्प, भाँग धतूरा, बेलपत्र और साथ ही शमी के पुष्प या शमी के पत्ते ज़रूर आप उन्हें चढ़ाएँ, मदार के पुष्प चढ़ाएँ तो भगवान शिव अतिशीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। भगवान शिव को हर चीज़ प्रसन्न है, लेकिन उन्हें आप इस दिन, यानी कि इस दिन आप भगवान शिव की पूजा करते समय सकारात्मक सोच रहे, मांसाहारी बिल्कुल ना रहे, यानी कि मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल ना करें, वरना भोलेनाथ के क्रोध का सामना भी करना पड़ता है। भगवान शिव की इस दिन पूजा करने से, भगवान शिवलिंग की पूजा करने से विशेष फलों की प्राप्ति होती है। भगवान शिव के शिवलिंग की पूजन करने से सोमवार के दिन अतिशीघ्र हर मनोकामनाएँ पूर्ण हो जाती है। शिवलिंग पर आज सोमवार के दिन अगर आप कुछ चढ़ाए या ना चढ़ाए, आप उन्हें सिर्फ़ इस दिन बेलपत्र चढ़ा दें या फिर आप चाहें तो बेल का फल भी चढ़ा सकते हैं। साथ ही साथ अपनी हर मनोकामना पूरी करने के लिए नौकरी, बिज़नेस, व्यापार, कारोबार या फिर धन संपत्ति की में वृद्धि करने के लिए, अपार धन प्राप्ति के लिए महादेव को आप एक लोटा शुद्ध जल ही चढ़ा दे। उसके बाद आप थोड़ा सा चावल गीला करके चावल चढ़ा दे, दूध चढ़ा दे तो हर मनोकामना आपकी अतिशीघ्र पूर्ण हो जाती है। तो दोस्तों, सोमवार के दिन ये वस्तु शिवलिंग पर चढ़ाने से भगवान भोलेनाथ की कृपा अपार मिलती है। दोस्तों, कमेंट में लिखेगा हर हर महादेव। साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हर हर महादेव।